स्वागत है सबका सत्य के तो किस ओनलाइन लाइफ क्लासिश के प्लेटफॉर्म पर आज 66 बार जो टेस्क पर पर है उसका हम लोग सॉलुशन करेंगे बच्चों चलिए शुरुबात करते हैं पहले सवाल के साथ प्रस्ट ना पहला है वर्गाकार खेत का छेत्रफल 324 वर्ग बीटर है चेत्रफल अब या वर्ग का छेत्रफल क्या होता है भुजा स्कॉर्ण बुजा इंटू बुजा मंग जो चेट्रफल परिमाप आईतन जो भी दे रखाओ उसको उसके शुत्र के बराबर में लिखना है तो भाईया चेत्रफल हमें दे रखा है 324 A square चैतरपल का सुत्र बराबर 324 A बराबर आगि A square एटा है इस तरफ अन्रूप 324 का वर्ग में यह आगिया बच्चाओं 18 मेटर है अब कहा रहा उस खेत की परिमिती परिमाप मतलब है परिमिती कह दो चाहिए परिमाप कह दो चाहिए खेत के बाड़ की लंबाई वो एक ही बात है वर्ग का परिमाप कितना होता है 4 A 4 इंटू 18 8 चौक 72 और परिमाप भुजाओं की लंबाई का योग ही होता है बच्चों तो वो कितना हो गया बच्चों आपके 72 मिटर कितना हो गया बच्चों 72 मिटर ठेक है चलिए अब हम लोग आगे चलते हैं बच्चों अगला प्रेश्ण तीन अंकों की वाद छोटी छोटी संक्या क्या होगी जिसमें 12, 18, 24 से भाग दें तो भाग पूरा-पूरा चला जाएगा इसको ऑप्शन से करें तो ज्यादा सही है बच्चों जसोल सिंग भाटी बिल्कुल सही जवाब है इसका बहतर अब यह जो सवाल है इसका हम लोग करते हैं इसको आप ऑप्शन से भी कर सकते हैं तीन अंकों की वाद चोटी छोट संक्या जिसमें 12 18 24 का भाग पूरा पूरा जाता हो वही संक्या आंसरोगार ऑप्शन से करोगे तो चार ऑप्शन आपको दे रखे थे उसमें ऑप्शन 145 आपका बिल्कुल इसमें करेक्ट होगा ठीक है ऑप्शन क्या करेक्ट होगा बच्चों 145 अब आप लोग ध्यान दें अगर इसको प्रॉपर तरीके से करें तो छोटी से छोटी का मतलब क्या निकालना है लशब छोटी से छोटी मतलब लशब तो भाईया हमने 12 कॉमा 18,24 पहले लशब निकाल लेते हैं लशब निकालने के लिए लगा के बच्चों एक-7 हम लिखते हैं फिर 2 का भाग दिया 2 का बाग छे बार इसमें नौ बार इसमें 12 फिर दो का बाग छे में तीन नौ में नहीं गिया विता एक बचže करेंद से गार भर फिर दो का बाग तीन नौ ठीन ओर देंग पादेंग को हैं लशब कितना अजयाक ब्लिदा दों धर दोंग्य का दो इन्ट मिदनाओ नो नार्ट यह 48 इनका लशब कितना है बच्चों 48 लशब कितना है इनका 48 अब 48 का भाग जिसमें जाएगा वो ही इसका आंसर होगा बच्चों लेकिन 48 तो कितने अंकों की संख्या है दो अंकों की तो हम यहां सिधा अंदार से कर सकता हैं कि 48 इंटू एक 48 48 इंटू दो छिन्नों और 48 इंटू तीन करते हैं तो 145 यह दो अंकों की इनकों नहीं लेना एंसर कितना होगया 143 नंकंप सबसे छोटी शंख्या एक चुमालेस जिस में इनका भाद जा रहा अब यह प्रस्ण है बच्छों कि अब उसको करना है तो दस्बलों में बदल दो अंसर इसका दस्बलों में है ठीक है न है तो इनको दस्बलों बदल सुनिएगा 15 यह सेब्स है इस सब्सेड वाना जाता है संख्या के अगर पॉइंट नहीं देर का है सब्सेला चुमाना जाता है एक जिरोगन पॉइंट यहां दो जिरोगन बाद पॉइंट यहां 003-500 , minus 5 7N गुना में point, इस्तरफ आता है और भाग में point उस्तरफ जाता है, तो बसे लाश्ट मानाथ यहां पॉइंट है एक जिरोग ग्या जिरो पैंट एक डूर फिर पॉइंट और फिर पॉाइंट फिर पॉइंट है एक ढग लूरा पार जाएगा एक गारी एक धिले कि सहाँ है दस पॉइंट ए जब Nós इनको और 0.008 पॉइंट की निज़े पॉइंट अंक की इधर पहले निज़े पहला दूसरेंग तीसरेंग निज़े तीसरेंग एसे ले लेना है जहां खाली देगा जिरो जोड दो 876.0 मैंने दस मलव की तीनों संख्याओं को जोड दिया तो यह आ गया बच्चों आपके 0.678 माइनस है 10.678 अब 15 और इसको जोड दिया अगर पॉइंट नहीं दे रखा है सबसे लाश्ट मानता है पॉइंट के बाद 0 15.0 इसको जोड दिया तो यह आया 15.678 इस में से जाएगा 10.678 तो 678 से 678 कटी जाएगा उत्तर 15 में से 10 आएगा गटेगा फिछे कितना आ जाएगा ना यह 678 इस में से सीधा घटी जाएगा तो पीछे 15 माइनस 10 उत्तर कितना आ जाएगा पांच ठीक है अब अगला सवाल करते हैं भाईया भिन संक्या का अलग ताउप का लेकिन अच्छा सवाल है करा दो संख्याओं का योग 57 है give her करा दो शंख्याओं की 57 है पहली शंख्या के एक बटा तीन भाग का मान 9 है पहली संख्या के एक बटा तीन भाग का मान नौ है ठिक है ना अब क्या कह रहा है इसको समझें पहली संख्या के एक बटा तीन भाग का मान नौ है भाया सुनना पहली संख्या जो है उसका एक बटा तीन भाग प्रश्ण पढ़ें पहली संख्या तो पहली संख्या इंटू उसका एक बटा तीन भाग तो पहली संख्या इंटू एक बटा तीन बराबर 9 तो पहली शंख्या यहां से अपने कितनी आ गई बच्चों यह तीन भाग में गुणाम चला जाएगा 9 इंटू 3 27 आ गई पहली शंख्या तो दूसरी शंख्या कितनी आ जाएगी बच्चों अपने दोनों शंख्याओं का योग कितना दिया है 57 योग हमें 57 दिया है पहली शंख्या 27 है तो दूसरी शंख्या 57 माइनस 27 बच्चों अपने को कितने अप्राप चुझाएगी दूसरी शंख्या 30 जैको पहले बात क्या कह रहा है पहली शंख्या के एक बटा तीन का भाग 9 है तो प दूसरी संख्या का एक बटा दो भाग दूसरी संख्या हमें पूछ क्या रहा है बच्चों दूसरी संख्या का एक बटा दो भाग क्या हो जाएगा बच्चों दूसरी संख्या इसका एक बटे दो आंस्वर कितना आजाएगा बच्चों 15 आंस्वर कितना आएगा भईया 15 ठीक है आंस्वर इसमें कितना आजाएगा 15 वेरी गुड सही जवा अब यह सवाल है इसमें मैंने आपको ट्रिक बताई आसान लेकिन अच्छा सवाल है इंपोर्टेंट सवाल है आसान है लेकिन बढ़िया सवाल है इसको करपिया समझिएगा बच्चों ध्यान दीजिएगा बच्चों क्यारा एक के लिए मैं 100 आदमीओं के लिए 100 आदमीओं के लिए 50 दिन की खादेशा में जो चीज है देरखी मैं वो लिख देता हूं सौ आदमी है सौ आदमियों के लिए खाना कितने दिन चलना है बच्चों 50 दिन हमें जो प्रस्ण में दिया है वह मैं लिख देता हूं सौ आदमियों के लिए खाना कितने दिन चलना है बच्चों 50 दिन तो मैंने लिख दिया वैशा का वैशा कि 100 आजमियों के लिए खाना कितने दिन है 50 दिन 100 आजमियों के लिए 50 दिन खाना चलेगा कैरा 10 दिन बाद तो यह 10 दिन में तो 10 दिन का खाना खाई जाएंगे यह तो 10 दिन बाद अब ये 100 आजमियों के लिए खाना कितने दिन रहेगा बच्चों कि 50-10, 40 दिन रहेगा बच्चों 100 आजमियों के लिए खाना कितने दिन है बच्चों, 50 दिन, कहारा 10 दिन बाद, तो 10 दिन में 10 दिन का खाना खाएंगे तो 6 कितना रहा? 100 दिन के लिए खाना 50-10 बराबर 40 दिन रहेगा, ठीक है, कहरा आप 10 दिनों के बाद 20 आदमी के बाहर चले जाने पर, ठीक है, अब आदमी कितने हैं बाईया? अब आदमी कितने हैं? 100 आदमी थे पहले, 20 आदमी चलेगे, अब आदमी कितने हैं बच्चों? 80, 80 आदमी के लिए कितने दिन खाना चलेगा, ये पूछ रहा है प्रश्णा में, बच्चों सो आदमी थे, 10 दिन बाद तो 50-10 अब दिन 40, 100 आदमी के लिए खाना कितने दिन चल चले गए तो सो माइनस बीस अशी रहेंगे अगर कहता है बीस आजमी आगे तो सो प्लस बीस एक सो बीस लेते चले गए तो अशी तो हम यहां जानते हैं M1 D1 बराबर M2 D2 M1 आजमी कितने सो इंटो दिन कितने 40 बराबर M2 आजमी कितने अशी दिन नहीं पता एक्स ठेक है कि बई सो आजमीं के लिए खाना कितने दिन चलेगा 40 दिन एम यानी मनुषिय दिन एम यानी मैं डी एम आजमी कितने सो मनुषिय दिन कितने 40 M2 आजमी कितने अशी दिन पूछ रहा है यह कि अशी गुणा में भाग में जाएगा सो इंटो 40 बटा अशी आ जाएगा बराबर एक्स 40 का भाग दी एक इसमें दो सो में दो का भाग दी अब 50 एक्स आगिया 50 तो कितने दिन चल जाएगा बच्चों पचास दिन वह खाना चल जाएगा बच्चों आशान लेकिन इंपोर्टेंट सवाल है अगर यह सवाल हो गया तो बहुत बहुत अच्छी बात है नहीं हुआ तो इस सवाल को न छोड़ें एक बार इसको गर पे जरूर हल करें अब बच्चों कहरा पर्थम 10 पूर्ण संख्याओं का औसर भया सुनिएगा पहले पूर्ण संख्याओं का कि योग का सुत्र क्या है बच्चों एन कोस्ट्रक एन माइनसने बटा दू पर्थम न प्रांकिल संख्याओं का नहींन से नंटो-वाट्ड़ लो फूंट्षंक्याओं का योग का सुत्र एन इन्टो-एन माइनसने अक भटा कि वो कितना क्या पर्थम दसकारो है तो आप् दो का बाग देश में दिया 5 यह आगिया 45 अब हमें इसका औसत पूछा है बच्छों हमें क्या पूछा है बच्छों इसका औसत औसत क्या होता है बच्छों राश्योंक संक्या राश्योंक का योग कितना 45 बटे राश्योंक संक्या कितनी 10 उत्तर कितना आजाएगा 4.5 उत्तर कितना आएगा 4.5 अगर पॉइंट में दिया हुए आंस्वर ठीक है आंस्वर बिल् पून संक्याओं का योग का सुत्र ए नीं होता है वो प्राकर संक्याओं की योग का सुत्र होता है और्थम पून संक्या का कहरे रहा है योग Si palms 65 बॉत 10 4.50 बास 0-1 यहां आएगा पॉइंट यहां पॉइंट आगी है चार फ्रॉं पास यह सवाल साइद पहले आभी गया टेस्ट में चलिए इसको दुबारा कर लेते हैं प्रस्ट नहें बच्चों एक आदमी ने 5% की दर से दर कितनी 5% की दर से 900 रुपे उदार लिए मूलजन कितने 900 तीन वर्ष बाद समय तीन वर्ष है चक्रवदी सब्द नहीं देता है तो और क्या मानना हैं सादारण व्याद हम याग पहले सिदे चुप्चा व्याद निकाल लेंगे बच्चों सादारण व्याद जो है वह क्या होता है बच्चों मूलदन इन्टु दर इन्टू समय बटा 100 गोलदन 900 तर पांच है समय तीन वाटे सो दो जीरो और ऑनठी पंदर मूलदन कितना हैं 900 plus कितना है 135 मित्षधन हो गया 1035 रुपए कितनी राशी लुटाई जाएगी मतलब वो मित्षधन लुटाई जाएगी वड़ी राशी क्या होती मित्षधन बैया 900 रुपए इसका मूलदन उदार लिया 135 रुपए ब्याज बन गया तो हम तोटल कितने रुपे देंगे बच्चाओं 900 प्लस 135 एक 1035 रुपे हम वापिस लोटाएंगे अब कहरा है तीन वर्ष बात 500 रुपे नकद तता सेज दंगराशी के लिए अपनी गड़ी की कीमत बताई तो भाया जो 1035 है वो बराबर क्या हो जाएगा 500 रुपे नकद प्लस गड़ी तो गड़ी की कीमत क्या हो जाएगी 1035 माइनस 500 बराबर गड़ी गटाया 535 आएगी गड़ी का मुल्य 532 यह आंसर है भई ठेक है गड़ी का मुल्य कितना आया बच्चाओं 535 आशर 535 हमें मूल्द यहां तक आपने निकाला वो शही है बच्चों आपने जो मूल्द निकाला 135 बच्चों जवाब दिया वो बिल्कुल शही है कई बच्चों ने यह जवाब भी दिया यह भी बिल्कुल सही है लेकिन बच्चों न तो हमें मूल्दन पूचा है न हमें म मिश्रदन है यह लोटाई जाने वाली राशी हो जाएगी या लोटाई जाएगी हो जाएगी या याज रखना लोटाई जाएगी आप पैसा लोटाऊगे लोटाई जाएगी आप पैसा लोटाऊगे बच्चों तो केवल ब्याज लोटाऊगे या केवल मूलदन ब्याज प् कीमत कितनी की हुई तो नकत पांसो गड़ी का मुली पुझा पांसो प्लस का उद्र किया माइनस का घटा पांसो पैंटीस ठीक है कि अगला प्रस्ण करते हैं अब यह प्रस्ण है इसमें मसब निकालना पड़ेगा ठीक है यह अलग टाइप का सवाल है लेकिन इसमें चैत्रफल आईतन भी है और लशब मसब भी मोस्ट इंप्रोटेंट सवालों में से यह बटा इस सवाल को जरूर समझें यह काईदे से लशब मसब का सवाल है ठीक है ना ध्यान दें एक हॉल है आईताकार जिसकी लंबाई ह है चौपन मिटर लंबाई कितने मिटर है बच्चाओं चौपन मिटर और चौड़ाई है चालीश मिटर लंबाई है चौपन मिटर हॉल की और चौड़ाई है चालीश मिटर अब कह रहा है उसमें वर्गाकार पत्थर लगाने ऐसे ठीक है ना तो मुझे बताओ इसमें लश मसव निकालेंगे कारण क्या है बच्चों मसब सदेव संक्यां उसे कैसा होता है चो चोटा तो बहुत पत्रहों की बुझा आएगी ऴरगाकार पत्र लगाएगे इस वेल messaging कि नियुकार बर्टा लगारें तो दीगी संक्या उसे छोटी संक्या मतलब क्या निकालना पड़ेगा मैं 54,40 का मसप निकालना पड़ेगा वो क्या आईगी इस पत जो है मैं सीधे लिख देता हूँ वर्गाकार जो पत्थर है वर्गाकार पत्थर की भुजा बराबर क्या होगा बच्चों यह 54,40 का मसप बया सदेव याद रखें लसप सदेव संक्याओं से बड़ा होता है और मसप संक्याओं से कैसा होता है बच्चों छोटा तो बया सीधी बात है जो पत्थर लग रहा उसकी बुजा की लंबाई लंबाई तो चोटी होगी छोटी संक्या ग्याद करनी मतलब मसब निकालेंगे बड़ी संक्या पूश्ता तो लसब निकालते भाग दे दो दो का भाग दिया 27, 20 दो का भाग दिया 27, 10 दो का भाग दिया 27 और 5 फिर 5, 3 का भाग दाएगा 9 और 5 में नहीं गिया वैसर क्वैस दिख दिया फिर 3 का 3, 5 फिर 3 का 3, 5 ठीक है फिर लस्ट में हम 5 का देंगे तो 1, 1 सोजारी बद लस्ट में यहां 3 और 5 है 3 में 3 का दिया यह तो आ गया 1 1 और 5 है इसमें 5 का भाग दिया तो अपना 1, 1 आ गया मसब क्या होगा बच्चाओं मसब वो संक्या होती है जिसका भाग सब में गया हो इस दो का भाग चौपन में गया सताउन में गया इसको लेंगे हम इसको लेंगे लेकिन क्या इस 2 का भाग 27 में गया नहीं सको नहीं लेंगे के कौमा लगा के लिख दो और फिर क्या करो सबसे चोटी संक्यां से भाग जाना शुरू करो सब में दो का भाग दो अगर किसी एक भी संक्या भाग जाता भाग दे दो दो का नहीं जाता है तीन का तीन का नहीं जाता पांच का ऐसे देते रहो जिस संक्या में नहीं जाता उस इत्माथत इत्स भाल्ठ दॉना में लेकि कि सभिशार का बाइज ही और कि यहां तक कि वर्गाकार पत्थ्थर गाइए इसकी भुजा कि अधरा कि की होगा सभी बद लेकिन आगे प्रम्प्र पूरा उगया बच्चों नहीं हमें पूछा तो अबता है पत्थरों की संख्या इक पद्थरों की संख्या बराबर क्या होगा भाईया सुनियेगा कि economies tempor MAN मटटाश कशेट्रफल के एक टाइल का कि एक टाइल का यह तो आई ज्सक्या होगी हमें पास टाइल की गुजा हो खल और तो पत्थरों की संक्या क्या होगी पूरे हॉल का चैत्रपल हॉल है आईता का लंबा इंटू चौड़ाई कर लेंगे स्चौड़ाई कर लोने संक्या क्या होगी क्या पूरे हॉल के चैत्रपल में अगर हम एक पत्र के चैत्र पल का भाग देंगे तो में क्या पान्सोचालीश पत्थर हो अगे बच्छों पांसो चालीज पत्थर आगे यह आंसुर बिटा आशान लेकिन मोस्ट इंपोर्टेंट और अच्छा सवाल है मसब निकाला तो उसकी भुजा आगी पत्थरों कि अब यह प्रतिशत का है इसमें ट्रिक बता रखी एक वेतन बी के वेतन से 20 प्रतिशत अधिक है अधिक देता है तो बीका वेतन एक वेतन से प्रसand प्रसand कम है यह ट्रिक आपको कई बार बता रखी इस पर सवाल कई बार कर रखें सिद्ग अधिक देता है तक हम क्या करते है एक से प्लस X इंटू 100 करते हैं सीधाइं एक से 20 प्रसेंट 20 बटा है 100 प्लस 20 इंटू 100 यह हो गिया बीश बटा 120 इन्टू 100 ब्याज से काटा एक बार 20 से काटा चैंक या आया सो बटे चेंक काटा इसको दो से पचास बटे 3 इसको अगर हम साधा भीन में बदलें पचास बटे 3 को कि तो भी आद या 3 का बाग 5 में ये यक यह एक बार ins सिंक तीन तीन परतिसात कम होगा यह हमेशा अलग आएगा ऐसा नहीं मानना है कि यार यह बीस परसेंट अधिक है तो इसका वापिस वेतन बीस परसेंट कम होगा नहीं यह यह मैंने ट्रिक आप लोगों को बता रखी अधिक कहता है तो हम यहां क्या लिया सो प्लस कम कहता कि एक वेतन बीस परसेंट कम है तो हम यहां कह लेते सो माइनस लेते अब यह सवाल इसमें मैंने बेटा ट्रिक भी बताई दी इस ट्राइब के सवाल कल पूर्शू में हमने किया है दो सोब पतीर रुपएं बेचने पर 10 परसेंट की हनी 10 परसेंट की हनी मतलब कितना हो ओा 100 माइनस 10,90 गख़ैंगे 10% का लाग कहता तो का गुणा बराबर क्या होता है मद्य पताओं का गुणा तो 90 इंटू एक्स बराबर 225 इंटू 110 एक्स क्या जाएगा बच्चों कि अगर आप ध्यान दें इस ट्रिक से कर सकते हैं कि इतने में बेचंट के लाब आनी हो तो कितने में बेचंट के लाब आनी हो यह सीधा ट्रिक यह दशपर्संट की आनी कहा एक्स बराबर हो गया दो सो पत्चीश इन्टू 110 नब्य गुणा में भाग माया काटा पिटा 275 र सब्सक्राइब कर सकते हैं कर दोस्षों पर में अगला प्रस्ण है भईया है 36 किलो में प्रस्ति कंटा और फंद्राइस मीट्र प्रति शेकंड में क्या समन्द है कि अनुपाद पूछा उसने अच्छा बढ़ा च्छोटा पूछा है तो भीया हमें पता है किलोमेटर परतीगंटा मेटर परदीस से घूणा करते हैं बिदा हम लोग 5 बटे 18 से किलोमेटर परतीगंटें को मीटर परतीजिक सदे 5 भचाव ना 1330 न blessed and 1230 1020 अर ये कितना है 15 hat enchtsus edna तो भाईया यह अमेशा बढ़ा होगा यह चिना आएगा 36 किलोमेटर परती गन्ता जो है उससे बढ़ा है 15 मीटर परती सेकंड मूह किस तरफ खुलता है बड़े की तरफ छोटा लड़ू खाना है तो चोटा मूह कोलोगे बड़ा लड़ू खाना बड़ा मूह कोलोगे तो भ बिलियन देखो यह विलियन नहीं है एक बिलियन मैं बता देता हूं यह अंग्रेज इसको ज्यादा उप्योग मिलेते हैं बिलियन मतलब होता है दस लाग एक मिलियन मतलब हो गया दस लाग एक मिलियन अच्छा यह तीन और चीज आप समझ लें एक मिलियन मतलब दस लाग फिर होता है एक मिलियन फिर होता है बिलियन और फिर होता है बच्छों एक ट्रिलियन यह तीनों चीज़ें समझ लें ट्रिलियन यह हो गया 10 करोड और यह हो गया 10 अरब यह ध्यान दे तो हमें पूछा एक billion billion मतलब 10 करोड 10 करोड मतलब इसमें कितने जीरो आएंगे बच्चों देखो को इकाई दाई सेंकना हजार दस हजार लाक दसलाक करोड दस करोड किदने एक दो तीन चार पांट चैनल चैनल ठिक हे जीरो एक रहे हो जाएगा बच्चों कि वापिस देखें दस क्रोड कहरा इकाई दाई सेंकडा अजार दस अजार लाग दस लाग क्रोड दस क्रोड ठीक है कि दस की गात8 होगा तो ओर डिरू कि यह दो कंफा में इक यह तिन याद रखें है मिलियन मतलब 10 लाघ कि कि एक ट्रीलियन मतलब 10 अरब ठीक है यह धियान दे कि तो बीलियन मतलब 10 करोड़ होंगे 10 करोड़ 21 से लिख दो इकाई दाई सेंकड़ा 10 लाग 10 लाग क्रोड यह कितना आ रहा है बच्चों 10 करोड 10 क्रोड को आप क्या लिख सकते हो 0 कितनी बार है 8 बार तो 10 की गात 8 ठीक है 10 की गात 9 इसमें शाइद आंस्वर गलत था ठीक है चली अब हम आगे चलते हैं बत्चाओं अब यह प्रस्ण है X का Y परस्ण प्लस Y का X परस्ण कर दो प्रस्ण एंघ इसका मान बताएं बच्चों इसका मान बताएं बच्चों आपताब। कर दोको आपताब। कर दोको आपताब। कि देखो चले पिछले सवाल में कुछ डाउट से मैं वापिस करेक्ट कराऊंगा उसको पिछला सवाल सो करोड से ही कह रहे हैं बच्चों मैंने वह गलत बता दिया था इसको हम पहले करते हैं एक्स का वाई परसेंट एक्स इंटू वाई बटा सो लिख देंगे प्लस वाई का एक्स परसेंट तो वाई इंटू एक्स बटा सो लिख देंगे बच्चों एक्स इंटू वाई हो गया एक्स वाई बटा सो प्लस यह वह गया यह एक्स एक्स वाई बटा सो ठीक है अब हमें दियावा क्या इसमें option बच्चों का एक्स परसेंट पूछाए इसका आमें वापिस क्या पूछा है बच्चों एक्स परसेंट रुके नुक्त प्रस्ट में दिया ये ये इन दोनों का प्लस क्या होगा वो एक्स बटे गया जोड़ दोगे एक्स बटे सो प्लस एक्स बटे ये कितना हो गया ये कितना हो गया बटे xy कितना हो गया 2xy बटे 100 xy और xy कितना हो गया बच्चाओं 2xy बटे 100 ठीक है अच्छा अब अगरी 100 हटाएं तो 2xy का क्या लिख सकते हैं बच्चाओं परतिसत 100 का चिनह अटाते हो तो परतिसत में लेते हैं उल्टा सोचें तो 2xy का परतिसत ठीक है ना यह चीज़ यह बिलकुल कुछ बच्चों ने यह आंस्वरिद दिया कि बचाट दिया xy बटे 50 यह बिलकुल करेक्ट है बच्चों आपका लेकिन हमें ऑप्शन में यह दिय है बच्छों option में दिया है 2xy का परतिशत तो बटे में 100 होता है वो 100 हटा के हम लोग यह लिख सकते हैं बच्छों क्योंकि आप उल्टा सोचें तब आपको समझ आ लेगा 2xy का परतिशत है तो हम लोग परतिशत का चिना अटा के बटे में कितना ले लेंगे बच्छों सो तब हम लोग बटे में कितना ले लेंगे सो यह भी करेक्ट है लेकिन option में यह है तो हमें इस इस पे टिक करना पड़ेगा ठीक है कि अच्छा पिछले सवाल में बिलकुल मैं गलत बता दिया था मैंने पिछले सवाल में आपको सीधा वापिस लिखवा देता हूं एक एक जीरो की अपने कमी कर दी थी सुनिएगा पिछले जो है उसको आप करपिया वापिस समझ लें इसको रट लेना इनको बस एक मिलियन एक बिलियन और एक ट्रिलियन यह सीधा क्या होता है बच्छों 10 की गात 6 मतलब 10 जीरो कितनी बार होते हैं 6 बार यह 10 की गात 9 होता है यह fix है बटा मैंने इन सब में एक एक कम बता दिया था 10 की गात 9 है इसको आप करपिया करेक्ट करें बटा ठीक है यह मैंने जल्दवाजी में गलत बता दिया था आप इनको करेक्ट याद रख लें 1 टवाने मिलियन मतलब 10 की गात 6 वन बिलियन मतलब 10 की गात 9 मतलब कितनी बार दिरो आएगा बच्चान नो रखें आप से याद रखाएं आपके च्हें के गुणांत में याद रखें बैटा यह पूचा जाता है कही बार आसान नेकिन देखो इसमें गड़बर कर देते हैं ठीक है मैं फिर चाहूंगा इसके लिए जल्ब बाजिन गल्ब बता दिया कहीं बच्चों का आंस्वर करेक्ट था बच्चों को देखके मैंने बता पाया हूं इसको ज्यान देना वन मिलियन मतलब 10 की गात 6 वन बिलियन मतलब 10 की गात 9 और वन ट्रिलियन मतलब 10 की गात 12 यह तिनों डाटा याद रखें दो वन बिलियन मिलियन ट्रिलियन अपने को बिलियन पुचा था इसका आंस्वर 10 की गात 9 होगा ठीक है वो पुराना हमने गलत देख लिया था ठीक है यह क्रेक्ट है इनको अपर लेना मानों को चलिए अब अगर चलते हैं बच्छों अगला सवाल आपधर इह अब यह प्रस्ट्न है वेटा इस टाइप के सवाल हमनें कर रखें सब्सेथ से पहले छोटा खूस्टक करते हैं थे कुछ अच् ряд कोष्टक भी दे रखाइं इसमें है कुछ ने हैं इसमस्र चोटाψ फिर मंजला फिर सबसे पहले हम किसको हल करेंगे छोटा को स्ट्रक को हल करते हैं बैया साइड में तेरा बटे दो माइनस साथ बटे दो माइनस तीन बटे दो लसब दो याएगा दो का बाग दो में एक बाग एक को तेरा से किया तेरा माइनस का माइनस दो का बाग दो में एक बार एक को साथ से किया शाथ दो का बाग दो में एक बार यह तीन माइनस माइनस है तो माइनस ते आगिया बच्चों अपना तीन बटे दो यह अपना कितना आगिया तीन बटे दो सबसे पहले हमने छोटा कोश्ट्रक हल किया बच्चों तीन बटा दो आया इसकी देगे तीन बटा दो लिखेंगे बार माइनस, प्लस माइनस गुणा होगा, क्या होगा, माइनस 13 बटे 4 प्लस, 15 बटे 2 माइनस, 25 बटे 4 माइनस 3 बटा 2 हो जाएगा, बच्चों. हुए अब किष्क DANIEL करेंग है वंजले को स्ट्रक को 25 बाटे inheritance थीन बाते धो रश प्लस 15 बटे 2 माइनस इसमें आप 19 बटे 2 लिख दो भया भी 19 बटे 4 लिख दो मतलब अब भया इसमें ध्यान दें यह 19 बटा 4 माइनस प्लस का है बार माइनस है प्लस माइनस किसका चिने हो जाएगा बच्चों माइनस का तो 13 बटे 4 प्लस 15 बटे 2 माइनस हो जाएगा 19 बटे 4 हम इसको यहीं सीधे हल कर लें 13 बटे 4 प्लस अंदर दो चार का लशब चार दो का बाग चार में दो बार दो को 15 किया 30 माइनस चार का बाग चार में एक बार एक उनिस है उनिस यह 13 बटे 4 प्लस तीसर उनिस हो गए 11 बटे 4 जोड़ दिया इनको लशब 4 आएगा 13 प्लस 11 आ गया 24 बटे 4 कितना आजाएगा आंसवर 6 सबसे पहले छोटा कोस्टक लेके हल किया बच्चों फिर हमने मजला कोस्टक लेके हल किया फिर हमने बड़ा झाल गड़ा है झाल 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 लगा लेंगे अगर संख्या में दश्मलव नहीं दे रखा है बच्चों तो हम पॉइंट लगाके सबसे लास्ट में दश्मलव लेते हैं यह पॉइंट लेके अब इनको जोड नहीं है सिदा तो जीरो पॉइंट जीरो साथ five point a एक यहां ले लिया फिर 007 फिर point 3 यहां भी भी जीरो यहां 0 0000 यहां 0 है को यहां दस प्लबंव की जोडनी बिल्कुल आशान है पॉइंट निखेए पॉइंट अंक के निचें अंक इधर पहले निच पहला इधर भी पहले स्टाइश धूर अ इसे जान खाली दिका मां 0 लगा अब पॉइंट निचें पॉइंट है जोड कर लो चाँट 0 7 3 नेक 4 उस रोक आशलागी 1 3 नेक 4 ही जो इस इदर 5 नेक 8 इतर आगिया 8.4707 8.4707 8.4707 9.4707 9.4707 बिल्कुल सही है ठीक है चली अब हम लोग आगे चलते हैं बच्चों दश्मलों की जोड़ थी आसान ठीक है अगला सवाल हम रिजनिंग का लेते हैं दिशादूरी का सवाल है अलग टाइब का सवाल अच्छा सवाल है इसको समझिएगा कह रहा है शरीता पट्री की और पीट करके बैठी है बाई माल लो ये रेलवे ट्रैक है पट्री है बच्चों शरीता पीट करके बैठी यहां माल लो शरीता बैठी इसका मुँ इस तिशा में होगा तभी तो पीट करके बैठी बच्चों यहां सरीता बैठी है है सरिता का मू हमने साम है जब ऐसे कल्पना करो इन सव्षयाद्र जब नीचे की तरफ होगा तभी फीठला को गट्री के तरफ होगा लोग ला है ऐं चले तुझ शरीधा है के रहां शरीधा पक्ट्री की और पीट करके बैठी यह पट्रियां बच्छों पट्रिक और पीट करके मतलब मुह इस दिशा में एक रेल गाड़ी उसके बाएं से दाएं के और जा रही है शरीता की दिए खुद की कल्पना करो बाएं मतलब लेट रेंड साइट बेटा डावे हाथ ठीक है बाएं से दाएं ज अब ट्रें जिस दिशा में जाएगी है भूप ट्रें वाइथ दिसा में जएगा बाएंस सदी बांग एगा ट्रें इदर जाएगी तो बिद्वा किणा जाएगा इस दिशा में आएगा मिं , और छाए था ल यदि तरह देशा कौनड़ी कहा रहा है बिच्ण आमें दक्षिन बस्ट यहां से पकड़ में आ गई एक बिशा कहते यह जाए कान नक्षा सोच उत्तर मतलब कश्मीर दक्षिन चिह जाएगी पस्चिम राज़स्तान यह पूरुव इस दिशा में असम हमें पूछा क्या है शरिता का मूँ किस दिशा में की तरफ है तो आंसर क्या आएगा बच्चों पस्चिम दिशा में शरिता का मूँ किस दिशा में है बच्चों पस्चिम दिशा में वेस्ट पस्चिम खूब सारे बच्चों ने आंसर दिया वेरी गुड बिटा अच्छा सवाल था और इसका आप जवाब देए पाएं तो बहुत अच्छी बात है बटा साबाज चली अब हम लोग आगे चलते हैं बच्चाओं शत्रवार सवाल यदि रश को आर यू एसेच को कूट बार्षा में 66 लिखें रश को कूट बार्षा में 66 लिखते हैं तो जानू को क्या लिखेंगे शवाली उन्दा बादरा है जानू को आप भी कुछ नहीं लिखें पैपर है बिटा आप लोगों के पड़ेई में ज़्यादा ज्यान दें बाद में लिखते रहें लिए इनको को कहरा 66 लिखने तो पहले देखो आर मतलब कितना होता है 18 यू मतलब 21 एस मतलब 19 एस मतलब आंट ठीक है कई इनको जोडने से तो नहीं हो रहा है मामला आंट आंट शोड़ा हां बिलकुल इन सब को अगर हम जोडें इनका योग करें त इनका इनका कहीं बार जोड के इसका आदा कर सकता है मुझा बाग दो दे सकता है या भाख तीन भी कर सकता है वह धियान देना इंका इनको 26 हो रहे हैं बेटा बिल्कुल तो इनका भी हमें क्या कर लेना योग कर लेना है जानू का J मतलब 10 A मतलब 1 N मतलब 14 U मतलब 21 अब इनका योग करो 10 ने 12 14 होगा 25 25 और 21 होगा 46 बिल्कुल सही जवाब कहीं बच्चों ने आंस्वर दिया है सबाश ठीक है अगला सवाल चलते हैं बच्चों यह सवाल समझना यह भी अच्चा सवाल है 25 या जी बेटा दॉलाराम हैंटी छातिरा को ठीक है नहीं ए जानू और उत्र काट दिया नहीं तो लाड़ी जानू आजई और यह जौनवर उद्धर नहीं आए तो मज़ा करो ठीक है ने बाद जी दे शब मोम आया है पड़ाई कर लो नहीं हो फिरो रोगता चली अगला सवाथ एकक्सा में 35 विद्यारती है ठीक है लड़कियों में सुमन का तीसरा इस्तान है लड़कियों में सुमन का तीसरा इस्तान है ठीक है बई और लड़कों में अमित का पांचवा इस्तान है लड़कियों में सुमन का तीसरा इस्तान है मतब सुमन से आगे दो लड़कियां उश्यार है और लड़कों में अमित का इस्तान है कक्षा में सुमन का इस्तान अमित के इस्तान से एक इस्तान नीचे है कख्षा में जो रैंक है वो जैसे अमिद की जो रैंक है बच्चों उसके जैस्ट बाद किसकी रैंक आती है सुमन की टोटल कितने विद्यारती 35 विद्यारती अच्छा सवाल है समझेगा रिजनिंग में आपके नए टाइप के सवाल डाल रहा हूं बच्चों उनको भी साथ में करते रहिएगा ठीक है आगे मैं आपके इन रिजनिंग के टेस्ट जो अपना टेस्ट पर हैं उनमें आपके कैले पहले टेस्ट प्रपॉर्णार से आप लोग जुड़े रहें अमित के जश्ट बात सुमन ठीक है एक करम मैं अमित का इस्तान क्या यह पूछ रहा है बच्छों सोंगं अ कोई बीद्यारतियों का इस्तान देखो अमित और सुमन अमीद के ज़स्ट बात उमन आएक मैं समझ लड़गे हैं तो अमित का स्थान कौन स्वा होगा बच्चों साथमाइस ता मैं भ॥ भातथ यह के रहा है पहुआ इसके पहले उससे पहले लड़कियां कितनी होगी तीसरा इस ताने दो오던 किया पहले चाह लड़कियां शें हैं तो तो लड़किया तो अमित से पहले चार लड़कें उंगे दो लड़किया छे हैं तो अमित का इस्तान साथवा और सुमन का पूश्था तो कौन सा कहते आप लोग आठवा इस्तान कि ठीक है साथवा करेक्ट आंस हो रहे बिटा अरे अब कौन सा क्या गटा रहे और क्या कर रहे और कला कराओ इसका उत्तर साथ आएगा बिटा ध्यान उसको एक बार वापी समझ लड़कर पर अरे अमित का पांत्वा इस्तान है तो चार लड़कें आगे होंगे उससे अमित के ज़स्त बात सुमन है सुमन का तीसरा इस्तान है तो दो लड़कियां होगी आगे अमित से तो या दो तो लड़कियां है उससे ऑश्यार या आगे और चार लड़कें है तो टोटल छे हैं अमित का इस्तान कौन सा आएगा सांत्वा ठीक है अमित का इस्तान कौन सा पर ले लिए उसको सतरवा टेस्ट पर चल रहा है तो अब हम लोग क्या करते हैं अच्छे-च्छे क्यूशन को मिल जाते हैं तो हम उनको डाल देते हैं रिजनिंग वगेरा मैंने अभी आपको क्या बोला कि कलेंडर है गड़ी है और दिशादूरी वगेरा और टाइप के अल रुक्सान नहीं है उसमें आपका फाइदा है आपको होगे सरकैसे क्या अजीब बात कर रहे हो अरे वह इसलिए बेटा कि आप उसमें कुछ नया सीखोगे समझ रहे हैं बात को हम आपको ईज़ी पैपर दे दें पताश हल कर लोगे तो आप खुश तो हो जाओगे लेकिन नया क्या शीखा आपने यह जीदें तो हम लोग प्रियाश करते हैं बहिया कि आप लोगों को नए टाइप के क्यूशन दें अब आप ध्यान दें यह सवाल है बच्चों अर्चना की और संकेत करते विनोध ने कहा कि उसके पिता किसके पिता अर्चना के अर्चना के जो प की बहिन का पुत्र है अर्थना के जो पिता हैं उसके बारे विनोद कहा रहा है कि वो मेरी मा विनोद क्या कह रहा है वो मेरी मा की बहिन मतलब मौशी हो गई यह कौन हो गई मौशी विनोद की मा की बहिन मा की बहिन जो अर्थना का पिता है वो विनोद की मा के बहिन का पुत्र है तो बहिया ये दोनों क्या होगे कि अर्थ अर्चना के पिता अर्चना के और संकेत करते हैं विनोद नकाक उसके पिता अर्चना के पिता विनोद के रहा है मेरी मा की बहिन का पुत्र है अर्चना के पिता है वह विनोद की मा की बहिन के पिता है तो भाया ये मौशेरे भाई हुए एक नहीं हुए बच्चों ये दोनों आपरिश में क्या हुए भाई हुए भाई हुए तो हमें ये अर्चना क्या होगी पहले नाम दिया अर्चना का अर्चना का विनोद चे क्या स ठीक है ना मौशी का लड़का है तो भी भती जी ही होगी बच्चों बिलकुल सही जवाब कहीं बच्चों ना आंस्वर दिया है वेरी गूद कि अब यह सवाग कि इसमें सीधा आंस्वर आ रहा है बच्चों हमें पता है क्या कर रहा है इन तिनों का गुणा लिख रहा है या इन तिनों का पंच त्री पंदरा पंदरा इंटू चार साथ साथ पंजे पैंतीश पैंतीश इंटू चार एकसो चार यह है तो बिटा यह चिन्नू लाना हमें तो चार चोक सोडा हो गया शोडा को हम किस से गुणा करेंगे 6 से होड़ फॉन असी होड़ चगा चिन्नू तो आंस्वर अपना कितना आ जाएगा बच्चों 6 जब हम 6 लेंगे बच्चों तभी तो 6 इंटू 4 इंटू 4 करेंगे तो चिन्नू आएगा तो आंस्वर हम कितना लेंगे बच्चों यह चि ठीक है चली आज की क्लास में यहीं तक और जो billion trillion में हमने गलती करी थी उसको कर पिया आप देख लें समाप्रार्थी उसके लिए कि billion मतलब million मतलब 10 की गाथ 6 billion मतलब 10 की गाथ 9 और trillion मतलब 10 की गाथ 12 ठीक है बच्चों काका बतीजा जैसे बच्चे कह रहें लेकिन काका या बतीजा वो है तो सही कि आपस में वो काका बतीजे हैं अर्चना और विनोद लेकिन आंसुर में पूछ रहा है अर्चना का विनोद से क्या समझत पहले नाम अर्चना आया है तो अर्चना भतीजी आंसुर आएगा फाइनल आंस्वर बती जी होगा बच्चों, option में काका बती जी नहीं दे रखा होगा, या तो बती जा या काका उस पर टिक करना पड़ेगा, और अगर पूछता विनोध का जिसका नाम पहले देता है, उसका रिष्टा पूछता है, विनोध का अर्थनाय से क्या समझ देता ह हम लोग उसमें आंस्वर चाचा या काका कहते हैं, ठीक है बत्तों, धन्यवाद 15 मिन का ब्रेक लें, उसके बाद 1-2 बज़े तक आपकी जी के, और साइंस का टैस्पेपर आपके क्रमसर हलोगा, ठीक है